हेलो दोस्तों सेर सिंग न्यू ब्लाग में आपका स्वागत है मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं यह गंगा घाट है सुल्तान पूर गाजीपूर से लगबग 17 किलमेटर दूरी पर पड़ता है कल सावन का पहला सुमारी था 25 जुलाई प्रचीश नई जुलाई 26 जुलाई था ग्राम पंचायत भदेसर के ग्राम कक्रहिया गाओं के कुछ लड़के पहली सुमारी को जल चड़ाने के लिए गंगा नहाने के लिए आयत है यह बगल में जो गंगा नदी है वो अपनों टीम बनाकर लोग आये थें सुबह 6 बजे करीब और देखें यहां पर पानी का बहाँ बहुत ज्यादा है लोग नहाते नहाते अंदर चले गए उसमें से दो लोग एक ग्रोहित यादो और उनका एज बीस बर्स है दूसरा अच्छे ला ले दो उनका पचीस बर इस है तोनों लोग इस गंगा नदी में 33 समय रूप गए कल से यहां पर प्रसासन यहां पर गोता खुरों को लेकर खोज भी जारी कर रखी है क्योंकि अभी लोग तो चले गए हैं अभी कुछ दिर पहले यहां पर भीण लगी थी सब लोग चले गए कि यह नदी बहुत गारा है कि मैं दिखा देता हूं लोकेशन है कि अब तक कल से और आज तक वो दोनों लड़के नहीं मिले हैं अभी कुछ सुचना मिला कि एक लड़का अभी यहां से लगवा 15 किलोडर तूर आगे पुरफ दिसा में एक लड़का का लास मीली है अभी एक का खोजाई हो रहा है यहां से लोग चले गा है बीरपूर्ट वहां पर फोर्स लगी है जन कि यह उनलों का बोलबम जल चड़ाने वाला डब्बा है जोला है अगर बत्ती है माचीस है कुछ उनलों का वहां पर अंडर वियर भी है कपड़ा उपा है सब लोका अभी दर दर चितर वितर है यही उनलों का समान है जो अपना मंसा लेकर आयत है कि गंगा नहाना है सुबा अचलना है श्रीप बाबा सुमेश्वरनात के मंदीर पर जल चड़ाना है यहां से लगबच चार क्यूटर दूर पर उनका मंदीर है जारखंड महादेव है वो प्राचीन सीविलिंग है उनका बहुत उनकी हाँ भीण लगती है बहुत दूर दूर से लोग आती उनके दर्सनों के लिए गोठ्ब के लिए की दर्सन के लिए आते हैं लोग कल मैं भी उस मंदीर पर गया था घटणा को सुनते ही वहाँ पर सब दर्शन के लिए कारकरम बंद कर दिया दे गया था क्योंकि पुलीस SDM प्रसासन सब यहां मौजूद थे लोग सब यहां कार में बैस्त थे यही ओ गंगा नदी है यही ओ घाठ है यहीं दुनों लड़के डुबे थे अभी उनलों का बीरपुर में खोज भी जारी है सामने तो पुलिस भी आ रहे हैं अभी बीच-बीच में लोग यहां भी अफेच्छा करते हैं कि लास मिल जाएं कि मैं दिखा दे रहा हूं कि यहां पर इस नदी को अभी यहां पर इस लोकेशन पर जगा पर गंगाई का गाहराई ना पा गया है लोग बता रहे थें कि यहां कटान है यहां से डाइरेक्ट पानी अंदर चले गए उसके जो पानी का भावर होता है पानी के भावर में लोग पर गए उसमें लोग को डुबा दिया देखें मेरे पीछे दो सिपाही लोग आ रहे हैं क्योंकि उनकी ड्यूटी लगी है यहाँ पर देख रेक करने के लिए अभी यहाँ से भीड चली गई है यही लोकेशन है दोस्तो मैं सबी से निवेदन करता हूं उन दोनों लड़कों को उन दोनों भाईयों को भगवान सांती परदान करें मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद